किवाइचल परदेश की दी नोटिफाइड सुखु की कॉंग्रेस सरकार ज्यादा दिन की महमान नहीं है जिस परकार से सुखु सरकार ने अपने पिछले दस महा मात्र दी नोटिफिकेशन में ही व्यक्ट कर दिये अब वक्त आ गया है कि ऐसा ही सिलसिला परदेश की कॉंग्रेस सरकार का रहा तो परदेश की जंता ही कॉंग्रेस की सरकार को दी नोटिफाइड कर देगी जिस परकार से हिमाचल परदेश के अंदर चाहे वो मेंगाई का मिश्य हो चाहे वो चर्मरा रही कनून वेवस्ता हो चाहे वो जूती गरंटियों की नाव में जो सत्ता में आई थे उन गरंटियों में जो खमोशी धर्ण करके कॉंगरेस की सरकार बैठी है ये विशे हो परदेश की जनता का सवाल परदेश की सुखु सरकार नहीं दे पारी है मैंगाई की बात करने बाली कांगरेस सरकार ने सबसे पहले आते क्या तोफा दिया कि साथ रपे डीजिल की एक मुस्त कीमत बढ़ाना इससे कौन वर्ग पर भावित हुआ परदेश की गरीव जनता गरीवों की कमर तोड इस परकार से कनूओ इस परकार से वबस्ता परिवर्त्म और यही नहीं पिछले दस मां के भीतर जिस परकार से सुखु सरकार के लोग चाहे वो मंत्री मंदल में हो जिस परकार से उनका आपसी घमसान मचा हुआ है चाहे को कॉंग्रेस पार्टी की प्रदेशा भ्यक्षा लगातार दिल्ली हाई कमान में अपनी पीडा और धर्द को वहां ब्यांग कर रही है वे कॉंग्रेस पार्टी के पूर के प्रदेश अभ्यक्ष पहले ही अपनी बेरना भ्यक्ष कर चुके हैं सुखु सरकार के एक मंत्री कुछ और बोल रहे हैं दूसरे मंत्री कुछ और बोल रहे हैं और जिस कावरेस नेता के दम पर जो पूर में नेता प्रतिपक्ष थे, परदेश की सरकार बनाने में काम्याब हुए, बर्तमान में उक्मुक्य मंत्री, उनकी वर्स्तु सिती क्या है, उनको पूरी तरह रायलितिक हाशे पर दकेला हुआ है, इस परकार के जो घटना करम है, विकास में असर पड़ा है, और मैं तो ये कहना चाहता हूँ, कि अगर यही स्किती रही, तो हिमाचल परदेश की कावरेस सरकार ज्यादा समय पर परदेश की सर्ता में नहीं टिक सकती है, और ऐसी कमजोर और दिशाहिन सरकार के विरुतर, जिस परकार पिछले दिनों, भाई बदिजाबाद, सेवा भाव में भी अपना और प्राया और जिस तरह से वंदर मांट हुई है, इन तमाम विशों को लेकर भारतिय जंता पार्टी और बधाईक दल भारतिय जंता पार्टी का सव्यूत नितरत्व, मैं इमाचल परदेश के हजारों कारेकता, 25 स्तंब 2023 को राइधानी शिमला के विधान सवा में एक विशाल परदर्शन के रूम में गहराव करेगी, ताकि प्रदेश की ये सुखु सरकार आने बाले समय में प्रदेश की जंता के साथ और जोलमना कर सके, आज मुझे इतना ही कहना है, धन्यवाद